हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर swing trading strategy के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर swing trading करने के लिए हम यहाँ पर एक indicator का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आपको वो indicator शो कर देता हूँ। यहाँ पर हम रोबोट नाम के इस indicator का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो मैं एक बार इसको डिसेबल करके आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर बिल्कुल क्लीन चार्ट है और जैसे ही मैं इसको इनेबल करता हूँ तो आपको चार्ट के ऊपर इस तरीके की green line and red line देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर ये जो ग्रीन लाइन है वो यहाँ पर सपोर्ट का काम करती है और यहाँ पर ये जो रेड लाइन है वो यहाँ पर रेजिस्टेंस और ब्रेकआउट का काम करती है। तो पहले मैं आपको इस indicator की सेटिंग के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको इसके सेटिंग में आना है एंड सेटिंग में आने के बाद आपको इनपुट में देखना है और इनपुट में आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको zig zag one up colour पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको इस वाइट कलर पर क्लिक कर देना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे इसकी ओपेसिटी को जीरो परसेंट कर देना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पर इन चारों के अंदर ऐसा कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर स्टाइल पर आना है। स्टाइल में आने के बाद आपको यहाँ पर इस लेबल को डिसेबल कर देना है। अगर मैं इसको इनेबल करता हूँ तो आपके सामने इस तरीके का चार्ट ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हायर लो हायर हाई इस तरीके का टेक्स्ट आपको दिखाई देगा। अगर आपको इसको इनेबल रखना है तो आप यहाँ पर रख सकते हो, बट मैं इसको डिसेबल रखने वाला हूँ। एंड ये सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करना है और सेव ऐसा डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। तो अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि हमको यहाँ पर एंट्री किस तरीके से लेनी है। तो यहाँ पर हमको एंट्री इस सपोर्ट लाइन पर लेनी है। आप यहाँ पर इस ग्रीन लाइन को देख सकते हैं, ये ग्रीन लाइन हमारा सपोर्ट एरिया है और ये रेड लाइन हमारा रेजिस्टेंस एरिया और ब्रेकआउट एरिया है। आप यहाँ पर इस रेड लाइन को देख सकते हैं कि यहाँ पर ये एक ट्रेंड लाइन की तरह वर्क करती है एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है। तो यहाँ पर हमको ब्रेकआउट के ऊपर काम नहीं करना है। हमको यहाँ पर जब ब्रेकआउट होता है और उसके बाद प्राइस इस सपोर्ट के पास आती है, यानी कि इस ग्रीन लाइन के पास आती है, तब हमको इसके अंदर एंट्री लेनी है। ग्रीन लाइन के पास आकर प्राइस एक बुलिश रिवर्सल आपको दिखाएगी। आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको इस सपोर्ट के पास ग्रीन कैंडल दिखाई देगी, तो आपको यहाँ पर इसके हाई पर एंटर हो जाना है। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि यहाँ पर जब प्राइस इस सपोर्ट के पास आई तब यहाँ पर बुलिश रिवर्सल हमको यहाँ पर देखने को मिल चुका था। तो हमको यहाँ पर इस कैंडल के हाई पर अपनी एंट्री ले लेनी है एंड इसी स्विंग के नीचे हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। एंड आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर प्राइस सपोर्ट के पास तो आई है, बट यहाँ पर हमको कोई भी बुलिश रिवर्सल नहीं देखने को मिला है। प्राइस ने यहाँ पर इस सपोर्ट को ब्रेक कर दिया और नीचे की ओर ही जा रही है। तो जब कभी प्राइस अपने सपोर्ट को ब्रेक कर देती है तब हमें उस स्टॉक को इग्नोर कर देना है। हमको यहाँ पर बहुत सारे स्टॉक मिल जाएंगे कि जिसके अंदर हम swing trading कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक और चार्ट दिखाता हूँ ताकि आपको यहाँ पर और अच्छे से समझ में आ जाए कि यहाँ पर हमको एंट्री किस तरीके से लेनी है। तो यहाँ पर हमने बाटा इंडिया का वन डे का चार्ट ओपन किया हुआ है। आप यहाँ पर swing trading करने के लिए one day, वन वीक का टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर वन परसेंट, टू परसेंट या थ्री परसेंट चाहिए तो आप यहाँ पर वन आवर का चार्ट भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर बाटा इंडिया के चार्ट पर देखें तो जब भी प्राइस अपने सपोर्ट के पास आती है तब यहाँ पर हमको एक बुलिश रिवर्सल देखने को मिल जाता है। तो जब कभी आप डेली के टाइम फ्रेम में swing trading करते हो तब आपको यहाँ पर देखना है कि जब प्राइस अपने सपोर्ट के पास आती है तब आपको यहाँ पर दो ग्रीन कैंडल का वेट करना है। तो जब भी कभी प्राइस अपने सपोर्ट के पास आती है एंड सपोर्ट के ऊपर दो ग्रीन कैंडल सस्टेन कर जाती है तब हमको यहाँ पर एंट्री ले लेनी है। तो यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर प्राइस अपने सपोर्ट के पास आ चुकी है एंड यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर डेली के अंदर दो ग्रीन कैंडल यहाँ पर सस्टेन हो चुकी है। तो हमको यहाँ पर इस दूसरी ग्रीन कैंडल के हाई के ऊपर एंट्री ले लेनी है एंड यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस इस पिछला वाला स्विंग हो जाएगा। तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि यहाँ पर प्राइस फिर से अपने सपोर्ट के पास आ चुकी है एंड यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर सपोर्ट के पास आने के बाद यहाँ पर हमको इस दो ग्रीन कैंडल को देखना है कि यहाँ पर हमको इस दूसरी ग्रीन कैंडल के हाई के ऊपर एंट्री ले लेनी है। एंड उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर इसके अंदर एक काफी अच्छा अप मूव आ चुका है। एंड आप यहाँ पर फिर से देखें कि यहाँ पर प्राइस फिर से अपने सपोर्ट के पास आ गई है, बट हमको यहाँ पर डेली के अंदर सिर्फ एक ग्रीन कैंडल दिखाई देती है, हमको यहाँ पर दो ग्रीन कैंडल दिखाई नहीं देती है। तो हमको यहाँ पर इस स्टॉक को इग्नोर कर देना है। तो हम यहाँ पर एक और चार्ट ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने टाटा मोटर्स का डेली का चार्ट ओपन किया हुआ है एंड आप यहाँ पर इस सपोर्ट लाइन को देख सकते हैं कि यहाँ पर यह बहुत ही गंदी तरीके से बनी हुई है। तो अगर आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज करते हो एंड उसके अंदर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो यहाँ पर आपको सिंपली टाइम फ्रेम चेंज कर देना है। तो यहाँ पर हमने टाटा मोटर का डेली का चार्ट ओपन किया हुआ था, तो हमको यहाँ पर वीकली का चार्ट ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने टाटा मोटर का वीकली का चार्ट ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर प्राइस हमने सपोर्ट के पास आई थी और उसके बाद हमको यहाँ पर एक बुलिश रिवर्सल देखने को मिल चुका था। एंड इसके अंदर अगर आप ट्रेड करते तो इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न मिल सकता था। तो यहाँ पर प्राइस ने चार पाँच हफ्तों के अंदर ही सेवेंटी परसेंट के ऊपर का रिटर्न दे दिया था। तो यहाँ पर आपको एंट्री लेने के लिए एक बात का ध्यान रखना है। तो आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर भी प्राइस अपने सपोर्ट के पास आई हुई है, बट आप यहाँ पर ऊपर देखें कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बना हुआ है, यानी कि यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बनी हुई है। तो हमको यहाँ पर इस तरीके के पैटर्न में काम नहीं करना है। तो जब भी प्राइस इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करती है एंड फिर से अपने सपोर्ट के पास आ जाती है, आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर इसने ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया है एंड फिर से अपने सपोर्ट के पास आ गई है। तो हमको यहाँ पर इस सपोर्ट के पास एंट्री लेनी है कि जिससे आप यहाँ पर बहुत ही सेफ रहोगे एंड यहाँ पर आप फेक ब्रेकआउट से भी बच जाओगे। तो यहाँ पर मोस्ट ऑफ रिटेलर का एक ही प्रॉब्लम होता है कि वो यहाँ पर हाई के ऊपर एंट्री करते हैं और स्टॉक नीचे गिर जाता है एंड वो यहाँ पर इस सपोर्ट के पास बेच देते हैं और उनके बेचने के बाद ही वो स्टॉक यहाँ पर बहुत ही अच्छा अपसाइड मोमेंटम दिखा देता है, जिससे उनको यहाँ पर बहुत ही लॉस होता है और वो लोग मार्केट में अपनी कन्वेंशन खो देते हैं। तो ये इंडिकेटर आपको swing trading में बहुत ही हेल्प करने वाला है एंड इसी के ऊपर हम यहाँ पर पार्ट टू भी जल्दी लेकर आएंगे। तो ये रोबोट इंडिकेटर की स्क्रिप्ट आपको हमारे टेलीग्राम के अंदर मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। अगर बाय चांस लिंक काम नहीं करता है तो आप टेलीग्राम में जाकर Stock Setup ऑफिशियल नाम सर्च करोगे तो आप वहां से भी हमारे टेलीग्राम के अंदर ज्वाइन हो सकते हो। वहां पर स्क्रिप्ट को कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू के अंदर आ जाना है। ट्रेडिंग व्यू के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर पाइन एडिटर पर क्लिक कर देना है और उस कॉपी की गई स्क्रिप्ट को आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एडिट टू चार्ट पर क्लिक कर देना है, जिससे कि आपको यहाँ पर ये रोबोट इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा। एंड इसकी सेटिंग मैंने आपको पहले भी बता दी है, तो आप यहाँ पर उसकी सेटिंग एक बार चेक कर लेना। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.